दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे बहुत ही ज़रूरी और खास चीज़ के बारे में जिसको करने से आपके जीवन में धन, सुख और समृद्धि भी खुद ही आकर्षित होती है। धन प्राप्ति के नए नए मार्ग आपके जीवन में खुलते हैं, क्योंकि जब भी आपकी एनर्जी बदलती है, नकारात्मक से सकारात्मक होती है, खुद ही सुख और समृद्धि आपके जीवन में आकर्षित होने शुरू हो जाती है, परंतु इस पीछे का रहस्य क्या है और किस तरह यह कार्य करता है, आपको इसके बारे में भी पता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएँगे कि किस तरह से आपको यह करना है, इस उपाय के कितने ज़्यादा लाभ आपको अपने जीवन में मिलते हैं, इसलिए इस वीडियो में बताया गई सभी बातों को बिल्कुल ध्यान से समझकर आप इसका ज़रूर लाभ उठाएँ, क्योंकि जब भी आप आप इस उपाय को इस्तेमाल करते हैं तो खुद ही एक ही दिन में आपको इसके रिजल्ट भी दिखने शुरू हो जाते हैं। इतना ज़्यादा शक्ति ये उपाय समझा जाता है। दोस्तों, शनिवार का दिन बहुत खास होता है, क्योंकि इस दिन तो उन्हें टोटके किए जाते हैं और उन से छुटकारा पाने के उपाय भी किए जाते हैं। तो इस दिन आप कैसे सुरक्षित रहें, यह मायने रखता है। और जब भी कुछ करें, अपने अच्छे के लिए करें। तो चलिए इस बारे में जानते हैं। सबसे पहली बार जब शनिदेव की पीड़ा परेशान करती है तो चारों तरफ से परेशानियां आती है, एक के बाद एक, एक के बाद एक आप उलझते चले जाते हैं। और जब शनि अपना रंग दिखाते हैं तब क्या होता है, पारिवारिक जीवन में मतभेद, माता पिता के स्वास्थ्य पर कास्ट, आपका करियर, रोजगार एकदम से खत्म। तो यह है दंडाधिकारी का दंड देने का तरीका, कैसे इससे बाहर निकले, कैसे उनको मनाएं। एक बात हमेशा याद रखिए, घर के मुख्य दरवाजे पर आपको गंगाजल रोज ही डालना है। गंगाजल नहीं है तो तांबे के किसी पात्र में या मिट्टी के बर्तन में रात में ही जल भरकर रख लें। सुबह सुबह कर दो चार बूंद अपने मुख्य दरवाजे पर हल्का सा डाल दें। परंतु शनिवार के दिन क्या करना है, आप जब घर के मुख्य दरवाजे की सफाई करवाते होंगे, झाड़ू लगाते होंगे, धुलवा आते होंगे, तो आपको शनिवार के दिन पहले झाड़ू लगाकर पहले पानी डालना है। अगर पानी डालने की व्यवस्था नहीं है तब दो चार बूंद छींटे डाल दें और फिर सफाई करवाएं। पानी डालने से क्या होता है, जो अतृप्त आत्माएं हैं वो शांत हो जाएंगी, आपके जीवन की मुश आपको परेशान नहीं करेंगे। तो ये उपाय जरूर करें। और दूसरी बात, जब हम घर की सफाई कर पाते हैं, झाड़ू पोछा लगवाते हैं, तब पूछे वाले पानी में नमक या फिर फिटकरी डालकर ही पोछा लगवाएं। फिटकरी कैसे डालेंगे, जो डली वाला फिटकरी होता है।
वह आप एक दलीले पूछे के पानी में एक बार घुमा लें या मद में थोड़ा सा पानी लेकर उसमें घुमा लें, फिटकरी उठाकर रख लें और जो पानी है उसको पोछे के पानी में मिला दें। तो इस तरह से आप उस पानी से पूछा लगवाएँ या फिर एक नमक डालकर पूछा लगवाएँ, आपके पूरे घर पर किसी भी तरह का कोई जादू टोना किसी का नहीं चलेगा। आप लोग स्वस्थ स्वस्थ और सुरक्षित बने रहेंगे। यह बहुत सिंपल उपाय है। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। शनिवार के दिन छोटी छोटी बातों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप बहुत सारी मुश्किलों से बाहर निकल आते हैं। शनिवार के हनुमान जी की पूजा जरूर करें। अगर आप कर्ज में फंसे हैं, जीवन की मुश्किलें बहुत ज्यादा परेशान कर रही है, तब आप छोटा सा उपाय कीजिएगा। क्या करेंगे? अगर कर्ज में फंसे हैं तब आप शनिवार के दिन किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाकर शाम के वक्त पान का बीड़ा हनुमान जी को अर्पित करें। पान के पत्ते में आपको चुना और ज्यादा नहीं डलवाना है। जब ऐसा बिना बनवाएंगे दुकानदार को पता होता है, नहीं तो आपको घर में बनाना है, घर में बना सकते हैं। एक पान का पत्ता लें और उस पर आप लौंग इलायची रखें, थोड़ी सी मीठी वस्तु रखें, उसका बीड़ा बनाकर हनुमान जी के चरणों में रख दें। कथा भी डाल सकते हैं शनिवार के दिन, क्योंकि सरसों के तेल का उपाय किया जाता है। तो आइए हम विस्तार से जानते हैं कि कैसे जीवन की मुश्किलों से बाहर न जाए। सरसों के तेल का सबसे खास उपाय यह होता है कि शनिवार के दिन एक स्टील की कटोरी में सरसों का तेल ले लें। अब इसमें अपनी छाया को देखें, थे को देखें। अब इस तेल में उड़द दाल के वेदी बनाकर आप किसी जानवर को खिला दें, कुत्ते को खिला सकते हैं। तो इससे क्या होता है, शनिदेव का प्रकोप शांत होता है, परंतु हर किसी के लिए यह संभव नहीं ही है। तब ऐसे में जब आपके घर में रोटियां बनती है तो सबसे पिछली जो रोटी होती है उस रोटी का बड़ा महत्व होता है, क्योंकि कुत्ते के लिए पिछली रोटी ही निकाली जाती है। इस रोटी पर थोड़ा सा तेल लगा दें। रोटी पर संभव हो तो एक बूंद सरसों का तेल आगे पीछे उंगली से हल्का सा तक कीजिए। उस पर एक चुटकी काले तिल रख दें और हो तो गुड़ भी रख सकते हैं। इसके बाद अपने ऊपर से तीन बार उल्टा वाले या आपके घर में कोई बच्चे हैं जो अक्सर शैतानियां करते हैं, बीमार रहते हैं, नजर जल्दी लगती है या फिर किसी तरह की कोई टेंशन है, किसी के भी से वाले और ले जाकर इसको कुत्ते के सामने प्यार से दे दें। एक खास बात और भी है, शनिवार के दिन वैसे तो सरसों का तेल की नहीं बल्कि कोई भी तेल अगर आप अपने सर के बालों में लगाते हैं, दिन से लेकर रात तक देखिए शनिवार के दिन आप कुछ करें या ना करें, आप बालों में तेल जरूर लगाएं और संभव हो तो नाभि में लगाकर सो। यह ऐसा करने से भाग्य उदय होता है, जीवन की मुश्किलें कम होती है।
और आपने सुना होगा नाभि में तेल लगाने से होंठ भी नहीं भरते हैं और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा होता है क्योंकि नाभि पूरे शरीर का केंद्र बिंदु है, इसीलिए तो कहा जाता है कि नाभि को छेड़ा मट्टू नाभि में थोड़ा सा सरसों का तेल या कोई भी तेल लगा लें और थोड़ा सा तेल अपने सर पर और आपके घर में जितने भी लोग हैं। वो सब हल्का सा ही सही पर में तेल लगाकर ही शनिवार के दिन शनिदेव की पूजा होती है। इनसे जुड़ी एक कथा भी है कि शनिदेव को जब रावण ने लंका में अपने पैरों के नीचे रखा था, तब हनुमान जी ने उनको वहां से बंधन से मुक्त कराया था। तब शनिदेव ने हनुमान जी को वरदान दिया था कि जो भी मेरी पूजा करने के बाद आपकी पूजा करें गा उन भक्तों पर हम कभी भी अपने को दृष्टि डालेंगे। इसलिए शनिवार के दिन जब आप शनिदेव की आराधना करते हैं, तब उसके बाद हनुमान जी जी की आराधना जरूर करें। इससे शनिदेव आप पर कभी को फिट नहीं होंगे। कैसे उनकी पूजा करेंगे, बहुत सिंपल है। अगर आपके घर के आसपास उनकी शिला है तो वहां पर आप पूजा कर सकते हैं। शनिदेव की आंखों में नहीं देखा जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसलिए उनकी मूर्ति की पूजा नहीं होती है, जहां शिला है वहां पूजा होती है। कहने का तात्पर्य यह है कि ऐसी मूर्ति का दर्शन न करें जो आपकी ओर देख रही है। आपने देखा होगा शनिदेव की मूर्तियों की आंखें ऊपर की ओर देखती है, जानबूझकर ऐसा बनाया जाता है ताकि आप पर नकारात्मक असर ना पड़े। वैसे तो पीपल के पेड़ में एक लोटा जल अर्पित करने से भी शनिदेव शांत रहते हैं और शनिवार की सुबह जब आप जल अर्पित कीजिएगा तो एक लोटा जल में एक चुटकी काले तेल और थोड़ी सी गुड़िया मिश्री सफेद पोश और एक चुटकी अक्षत लेकर जाएं और प्रेम से अर्पित करके मां लक्ष्मी को कहें कि आप मेरे साथ चलिए और शाम के समय पीपल के ने एक सरसों के तेल का दिया, दो चार दाने काली उड़द के या काले तिल के डालकर जड़ जलाइए। और अगर जीवन में बहुत दुख हो तब शनिवार के दिन बेलपत्र का जो पेड़ होता है उसके नीचे दो मुखाग्नि का दिया जला दीजिएगा, लक्ष्मी दौड़ी चली आएगी। वैसे एक और बात याद रखिएगा, जब भी शनिदेव की पूजा करें तो उसके बाद हनुमान जी पूजा जरूर करें तो आपकी पूजा अधूरी मानी जाती है। और शनि देव के अशुभ असर से बचने के लिए शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा जरूर करनी चाहिए ताकि आपके जीवन के दुर्भाग्य से आप बाहर निकल पाए। हनुमान जी के भक्तों पर शनिदेव अशुभ असर नहीं देते और शनि दोषों से मुक्ति के लिए आप चोला चढ़ाएं। कभी कभी शनिदेव मगर कुपित हो।
जाए साढ़े साती ढैया चले तो न तो आपका व्यापार अच्छा चलेगा, न ही जीवन में आप खुश रह पाएंगे, में टेंशन और शत्रु विरोधी बढ़ जाएंगे। अगर ऐसा कुछ हो रहा है, आपको लगे कि बहुत ज्यादा परेशानी है, तो शनिवार के दिन हनुमान जी को चोला अर्पित करें। अब यह चोला क्या होता है, चमेली का तेल या फिर भी ले लें, इसमें सिंदूर मिक्स करके हनुमान जी के शरीर पर लगाएं, उसी को कहते हैं अर्पित करना। परंतु जो महिलाएं हैं वह लाल पुष्प अर्पित करें, वह हनुमान जी को स्पर्श न करें। इस दिन हनुमान चालीसा भी पढ़ना चाहिए, उससे आपके ऊपर कृपा बरसेगी। शनिवार के दिन भूल कर भी किसी से पैसे उधार ना लें। अगर इस दिन कर लेंगे तो लंबे समय तक वो कर्ज आपके पास रह जाएगा, आप उतार नहीं पाएंगे। इसलिए शनि बार के दिन कर दिया उधार लेने से बचें। इस दिन हनुमान जी को भी खुश करने के छोटे से उपाय किए जाते हैं। जब आप शनिवार के दिन शाम के समय पीपल के वृक्ष के नीचे जो दीपक जलाते होंगे तो यह दीपक सरसों के तेल का हो और इसमें दो चार दाने काली उड़द की डाल दें। अगर आपके पास काली उड़द के दाने नहीं हैं तो काले तिल डाल दें, या हो सकता है आपके घर के आसपास पीपल का वृक्ष ही नहीं हो, तब क्या करेंगे? तब ऐसे में अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाहर दाहिने साइड आप एक दिया जला दें, सरसों के तेल का दिया जला दें, इसमें कुछ मत डालिए, मिट्टी का दीपक जलाना है। दीपक के नीचे आसन जरूर दीजिएगा, मतलब कुछ भी रख सकते हैं, फूलों की पंखुड़ियों पत्ते रख सकते हैं। इसके बाद दीपक का मुख दक्षिण दिशा की तरफ रखें। यह शाम आप पीपल के नीचे जो दीपक जलाते हैं यह पितृदेवों के निर्मित होता है और घर के मुख्य दरवाजे के बाहर भी जलाने से वही फल मिलता है। बाद में इस दीपक को मिट्टी में कहीं दबा दीजिए या कहीं पर साइड में सुरक्षित रख दीजिए। तो इस तरह से आप शनिवार की शाम जीवन के कष्टों को दूर करने के लिए डा व की शरण में आ सकते हैं। आज हम आपको एक खास उपाय के बारे में भी बताएंगे। अगर आपकी नौकरी रोजगार में परेशानी है तो जो ब्राउन चना होता है उसको आप शुक्रवार की रात पानी में भिगो लें और शनिवार की सुबह उसको सरसों के तेल में हल्का सा में गर्म कर लें। उसमें तेल मसाला कुछ भी नहीं डालना, नमक भी नहीं डालना है और उसको थोड़ा ठंडा होने के बाद किसी भी जानवर को खिला दें। नौकरी रोजगार की परेशानी दूर हो जाएगी।